नमस्कार दोस्तों, जैसे दोस्तों आप सबको पता है कि अपने देश के अंदर काफी लोगों ने E shram Card को बनवा लिया है। अब दोस्तों E shram Card बनवा तो लिया है एंड उत्तर प्रदेश के अंदर काफी लोगों को E shram Card बनवाने वालों को पैसे भी मिले हैं। लेकिन दोस्तों अब जिसने भी E shram Card बनवाया है काफी लोगों के पास एक एसएमएस आ रहा है, उसमें लिखा हुआ यह है कि आप अपने E shram Card के अंदर वर्तमान पते को अपडेट करिए, जिसे आप सीएससी सेंटर या फिर उस मैसेज के अंदर आपको एक लिंक दिया गया वेबसाइट का, उस पर क्लिक करके आप अपने मतलब E shram Card के अंदर वर्तमान पते को अपडेट कर सकते हैं। ये दोस्तों ये मैसेज क्या है, आपको ये मैसेज क्यों भेजा जा रहा है एंड इसका सॉल्यूशन क्या है, आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। यदि आपको भी जानना है तो हम वीडियो के साथ शुरू से लेकर अंत तक बने रहेगा। ये दोस्तों मैं हूं सूर्यप्रकाश चौबे और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Choubey Ji Technical. तो चलिए आज की जो कमाल की वीडियो है शुरू करते हैं। तो यहां पर दोस्तों सबसे पहले हम ये बात कर लेते हैं कि यदि आपने E shram Card बनवाया है एंड आपके पास ये मैसेज आया है, ये सभी लोगों के पास एसएमएस नहीं गया है, कुछ लोगों के पास गया है। जैसे मैंने अपना E shram Card बनवाया है तो मेरे पास अभी ये एसएमएस नहीं आया कि आप अपने वर्तमान पते को E shram Card के अंदर अपडेट करिए, ऐसा मैसेज मेरे पास मैसेज नहीं आया। लेकिन दूसरे लोगों ने मुझसे पूछा है कि ऐसा एसएमएस आ रहा है, हम क्या करें। तो बहुत सिंपल सी बात है, आपको ज्यादा घबराने की आवश्यकता नहीं है। ये कुछ लोगों को एसएमएस आ रहे हैं। तो देखिए इसमें लिख रहा है कि आप अपने वर्तमान पते को अपडेट करें। वर्तमान पते का अर्थ क्या होता है, देखिए दो प्रकार के एड्रेस होते हैं। एक तो होता है परमानेंट एड्रेस। तो परमानेंट एड्रेस का अर्थ यह होता है कि आप जहां के निवासी हैं ना, वहां का एड्रेस, आपके डॉक्यूमेंट का जो एड्रेस है वो सब आपका परमानेंट एड्रेस होता है। लेकिन एक होता है वर्तमान एड्रेस। अब मान लीजिए आप बिहार या यूपी या फिर राजस्थान या किसी एक राज्य के रहने वाले हैं, मान लीजिए आप यूपी के रहने वाले हैं, आपका परमानेंट एड्रेस यूपी का है, आप निवासी यूपी के हैं, मतलब सरकारी तौर पे नियम कानून के तौर पे आप परमानेंट एड्रेस मतलब आप निवासी यूपी के हैं, लेकिन आप किसी दूसरे राज्य में जाकर कहीं पर कार्य कर रहे हैं, मजदूरी कर रहे हैं, कोई काम कर रहे हैं और आपने E shram Card बनवा रखा है, तो आपका जो करंट एड्रेस, करंट एड्रेस बोले तो वर्तमान पता, वर्तमान पता आपका उस राज्य का हो जहां पे आप मजदूरी कर रहे हैं, तो उस एड्रेस को आपको अपने E shram Card के अंदर चेंज करना है। तो बहुत सिंपल सी बात है, यदि आपके E shram Card के अंदर करंट एड्रेस को दिया गया है तो आप एक बार चेक कर लीजिए कि दिया गया नहीं दिया गया है, और नहीं दिया गया है और अपडेट नहीं है तो आप अपडेट कर लीजिए, या आप अपने मोबाइल के माध्यम से आराम से कर सकते हैं। आपको E shram Card की वेबसाइट पर जाना होता है, अपना मोबाइल नंबर, आधार कार्ड डालकर ओटीपी दर्ज करके, और जैसे आप जाएंगे तो आपको एड्रेस अपडेट करने के लिए कहा जाएगा, जिसमें करंट और परमानेंट एड्रेस ऐसा दिखाएगा। देखिए मैं आपको साइड में स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूं, आपको इस वीडियो के अंदर मैं समझा रहा हूं इस मैसेज का सिस्टम, बाकी अपने नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कैसे आप उसके अंदर अपडेट कर सकते हैं, ठीक है। तो पहले आप इस एसएमएस का समझ लीजिए क्यों आया है और क्या करना है इसका, ठीक है। तो आपको जैसे आप अपना प्रोफाइल लॉगिन करेंगे E shram Card की अपने मोबाइल के माध्यम से, तो आपको वहां पर एड्रेस अपडेट करने के लिए कहा जाएगा। करंट एड्रेस भी होगा और परमानेंट एड्रेस भी कहा होगा। इसमें आपको करंट एड्रेस को अपडेट करना है, यानी कि वर्तमान पते को अपडेट करना है। यदि वर्तमान पता आपका E shram Card के अंदर वही है जहां पर अभी आप वर्तमान में रह रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको अपडेट नहीं करना होगा। और मान लीजिए उसमें करंट एड्रेस में आपने पहले कुछ और भरा था तीन चार महीने पहले और अभी आप कहीं और रह रहे हैं, तो आप उसे भर लीजिए एंड अपने वर्तमान पते को अपडेट कर लीजिए। तो ये बहुत सिंपल सी अपडेट है, आपको बिल्कुल भी घबराने की आवश्यकता नहीं है। काफी लोग तो सोच रहे हैं मेरे पैसे आएंगे कि नहीं आएंगे। यूपी के कुछ लोग हैं जैसे कि जिनको पैसे नहीं आए हैं, उत्तर प्रदेश वालों को पैसे मिल रहे हैं, E shram Card बनवाया है जिन्होंने, क्योंकि वहां की सरकार ने ऐसा घोषणा किया है कि E shram Card जिन्होंने बनाया उनको पैसे मिलेंगे। ठीक है, तो दोस्तों आपको जानकारी और वीडियो कैसी लगी, आपको जानकारी और वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ में दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि उनको इस बात की नॉलेज हो सके। और दोस्तों आपको इस वीडियो से संबंधित कोई भी क्वेश्चन या फिर कोई क्वेरी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपने सुझाव को रख सकते हैं, या फिर आप हमसे डायरेक्ट Instagram पर भी संपर्क कर सकते हैं, नीचे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ये दोस्तों मिलता है नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी और शानदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।